आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Identify phases labelled as A B C in givensigmoid growth curve. यहाँ पे ग्रोथ कर्व गिवन है जहाँ पे पूछा गया है ए बी सी जो है ये क्या डिनोट करता है। तो बेसिकली अगर बात करें तो ए एक ऐसा फेज है जहाँ पे ग्रोथ जो है वो एकदम इनिशियल फेज में रहता है और इसीलिए इस फेज को हम लोग क्या बोलते हैं, इस फेज को हम लोग लैग फेज के नाम से जानते हैं। फिर ए इनिशियल ग्रोथ के बाद एक एक्सपोनेंशियल फेज आता है जहाँ पे ग्रोथ जो है वो बहुत ज्यादा ही फास्ट होता है और यही फास्ट ग्रोथ के टाइम को हम लोग क्या बोलते हैं, तो बेसिकली ये फास्ट ग्रोइंग चीज को हम लोग लॉग फेज के नाम से जानते हैं, जहाँ रैपिड ग्रोथ जो है वो दिखाई देता है। और एक सर्टेन टाइम के बाद सी फेज जो है वो दिखाई देता है, जहाँ पे क्या होता है कि ग्रोथ एकदम से स्टॉप हो जाता है और एक स्टेबल कंडीशन जो है वो टेक प्लेस करता है। और इसी स्टेबल कंडीशन को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो इसको हम लोग स्टेशनरी कंडीशन हिसाब से जानते हैं, जब एक प्रॉपर स्टेबल कंडीशन जो है वो पॉपुलेशन में दिखाई देता है। तो इसीलिए हम लोग क्या लिखेंगे, तो ए जो है उसको लैग लिखेंगे, जो कि यहाँ पे फोर्थ और सेकेंड ऑप्शन में है। बी है लॉग, जहाँ पे ये सेकंड ऑप्शन में गलत दिया गया है, इसीलिए फोर्थ ऑप्शन ही करेक्ट होगा क्योंकि सी यहाँ पे स्टेशनरी गिवन है, इसलिए हम लोग फोर्थ ऑप्शन को ही टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।